मित्रों जय माता दी। आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. Dharma Shiksha में हर रोज की तरह एक बार फिर से मैं हाजिर हूं आज का संपूर्ण राशिफल लेकर। ये संपूर्ण राशिफल है शनिवार यानी कि 21 नवंबर 2020 का। अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संवत 2077 कार्तिक मास शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि। सप्तमी तिथि आज रात के एक बजकर इक्यावन मिनट तक रहने वाला है। उसके बाद अष्टमी तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र आज रहने वाला है श्रवण। श्रवण नक्षत्र आज दिन के दो बजकर उनतालीस मिनट तक रहने वाला है। उसके बाद घनिष्ठा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। व्रत त्योहार में आज है छठ पूजा का सुबह का अर्घ और पारण। मित्रों अगर आपको Aaj Ka Panchang और भी विस्तार से जानना है, एक एक मुहूर्तों के बारे में जानना है, तो डिस्क्रिप्शन में आज के पंचांग का लिंक दिया हुआ है, वहां जाकर आप Aaj Ka Panchang विस्तार पूर्वक जान सकते हैं, एक एक मुहूर्तों के बारे में जान सकते हैं। आज के संपूर्ण राशिफल के वीडियो में हम जानने वाले हैं कुल 12 राशियों का आज का राशिफल। साथ ही हम जानेंगे आज का शुभ समय, अशुभ समय, दिशाशूल, शुभ खाद्य, राशि अनुसार क्या खाद्य पदार्थ आपके लिए शुभ रहेगा, राशि अनुसार कौन सा रंग आपके लिए शुभ रहेगा और राशि अनुसार कौन सा अंक आपके लिए शुभ रहने वाला है। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए और संपूर्ण राशिफल का लाभ उठाइए। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक तो जरूर करें, साथ ही अपनी प्रतिक्रिया में यानी कि कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। मित्रों आज के 12 राशि का राशिफल आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले आइए एक नजर डाल लेते हैं आज के ग्रहों की स्थिति पर, क्योंकि ग्रहों की स्थिति पर ही पूरा का पूरा राशिफल निर्भर करता है। आज राहु वृष राशि में, शुक्र बुध दोनों एक साथ तुला राशि में, सूर्य केतु के साथ वृश्चिक राशि में, गुरु चंद्रमा शनि तीनों एक साथ मकर राशि में विराजित है, मंगल मीन राशि में विराजित है। मकर राशि में चंद्रमा आज रात के 3 बजे तक रहेंगे, उसके बाद kumb राशि में प्रवेश कर जाएंगे। इन्हीं सभी ग्रहों का मिला जुला हाल आइए जानते हैं आज के संपूर्ण राशिफल में। बात करेंगे पहली राशि मेष राशि की। मेष राशि में चंद्रमा आज चौथे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको कुछ फंसे हुए कार्यों को निपटाने में सफलता की प्राप्ति होगी। आज आपके लिए अच्छा दिन है, बहुत सारे कार्यों को आप खत्म करने में सफलता प्राप्त कर पाएंगे। अपने काम को लेकर अगर आप संकोच में नहीं रहेंगे तो आपको फायदा होगा। आज हो सकता है आपको अपना प्रभाव जमाने के लिए कहीं पर झूठ भी बोलना पड़े। आज आप अपने बच्चों की पढ़ाई में भी रुचि ले सकते हैं। व्यापार और धन की बात करें तो आज कहीं भी धन निवेश करने से बचें, हानि आपको हो सकती है। आज आपके पैसे भी ज़्यादा खर्च हो सकते हैं। लापरवाही और संकोच में तो बिल्कुल भी ना पड़ें, इससे आपको आपके करियर में हानि होगी। अपने व्यापार में योजनाबद्ध तरीके से आगे बढ़ेंगे तो आपको फायदा होगा। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन अनुकूल रहने वाला है। मेहनत ज़्यादा करना पड़ सकता है आपको, मेहनत करेंगे तो सफलता भी मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको सिर में दर्द रह सकता है, साथ ही कफ का सामना भी आपको करना पड़ सकता है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें और ठंडी चीज़ें खाने से भी बचें। प्रेम संबंध की बात करें तो आज आपका वैवाहिक जीवन सुखमय रहेगा, लेकिन जीवन साथी के स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखना चाहिए आपको। और विवाहित लोगों को भी प्रेम संबंध में सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। प्यार के इजहार करने के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है।
आज के दिन बेसन से बनी हुई चीज़ें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग स्लेटी कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर आठ रहने वाला है। बात करेंगे वृष राशि की। वृष राशि में चंद्रमा आज पांचवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप निजी और कामकाजी जीवन में कुछ अच्छे बदलाव के संकेत आपको मिल सकते हैं। नौकरी और कारोबार में आपको अपने व्यवहार को और भी अच्छा करने की जरूरत है। अचानक से कहीं यात्रा पर जाने के योग बन सकते हैं। कामकाज में आपको सफलता भी मिल सकती है। ऑफिस में या फील्ड में ज़्यादा समय आपको देना पड़ सकता है। आज कुछ नकारात्मक सोच भी आ सकती है, तो नकारात्मक सोचों से बचें, इससे आपके काम बाधित हो सकते हैं। व्यापार और धन की बात करें तो भौतिक सुख सुविधा वाली चीज़ों में बढ़ोतरी होगी, व्यापार में मुनाफा भी होगा। साथ ही नौकरी के लिए भी अनुकूल स्थिति बनी रहेगी। अपने व्यापार में भी आप वृद्धि कर पाएंगे। विद्यार्थी की अगर बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन ज़्यादा मेहनत करना पड़ सकता है। मेहनत करेंगे तो उसका फल भी आपको उतना ही मिलेगा। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव के योग बन रहे हैं, लेकिन भोजन संबंधी अगर कुछ दिक्कतें हैं तो वो खत्म भी होंगे। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों में उतार चढ़ाव आ सकते हैं। जीवन साथी की मदद और प्यार आपको मिलेगा, लेकिन जीवन साथी से वाद विवाद में ना पड़ें। लड़ाई झगड़े भी आपके आज हो सकते हैं। आज के लिए चने की दाल अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग केसरिया रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर रहने वाला है ग्यारह। बात करेंगे मिथुन राशि की। मिथुन राशि में चंद्रमा आज छठे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज अगर आप कोई कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। दूसरों की मदद करेंगे तो उसका फायदा आपको भी मिलेगा। कुछ क्षेत्रों में तो नई शुरुआत भी हो सकती है। किसी प्रकार के धार्मिक कार्य करने के योग भी बन सकते हैं। परिवार की सुख सुविधाओं में विस्तार संभव है। संतान की तरफ से आपको थोड़ी चिंता रह सकती है, खास करके संतान की गतिविधियों से। वाद विवाद आपके हो सकते हैं, तो किसी से ऐसी स्थिति ना आने दें, विवादों से तो बिल्कुल भी बचें। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार में नया कार्य आरंभ कर सकते हैं, लेकिन नया कार्य आरंभ करने से पहले वीडियो के अंत में जरूर जान लें आज का शुभ समय क्या है। शुभ समय में ही नया कार्य आरंभ करें ताकि आपको सफलता की प्राप्ति निश्चित तौर पर हो। निवेश करने में आज आप अचानक से फैसले ले सकते हैं। पैसे के लेन देन में आपको किसी के झूठ के कारण आज नुकसान भी हो सकता है। कोई अटका हुआ फंसा हुआ धन आपको प्राप्त हो सकता है। व्यापारिक यात्रा के योग भी बन रहे हैं आपके लिए। बात करेंगे विद्यार्थी की। विद्यार्थियों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। मेहनत करें, सफलता आपको मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य आपका अच्छा रहने वाला है। सुबह सुबह अंकुरित अनाज खाएं, इससे आपका पेट साफ रहेगा और स्वस्थ भी रहेंगे। प्रेम संबंध की बात करें, जीवन साथी का सहयोग आपको प्राप्त होगा। जीवन साथी आपके भावनाओं का सम्मान भी करेंगे। आज के दिन चांदी के बर्तन में खीर खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग काला रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर चार रहने वाला है। बात करें कर्क राशि की। कर्क राशि में चंद्रमा आज सातवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप घर परिवार की स्थिति में सुधार लाने के आपके विचारों को आज समर्थन मिल सकता है। आपके रोजमर्रा के काम भी पूरे हो सकते हैं। तनाव से बाहर निकलने में आपको मदद भी मिल सकती है। आज आप दूसरों की मदद करेंगे। कुछ पुराने मामले भी आपका सुलझ सकते हैं। कुछ लोग आपकी भावनाओं से खेल भी सकते हैं, तो ऐसे लोगों से सावधान जरूर रहें। संतान के सुख में वृद्धि होगी। मित्रों का भी सहयोग आपको मिलेगा।
बिना वजह वाले विवादों से तो बिल्कुल भी बचें। दिन भर में आपको अच्छे समाचार की प्राप्ति भी हो सकती है। कार्य क्षेत्र में आपका वर्चस्व बना रहेगा। दिन भर खुश रहेंगे और प्रसन्न भी रहेंगे। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार में आज आपकी व्यस्तता बनी रहेगी। आर्थिक स्थिति आपकी बेहतर भी होगी। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। कम मेहनत में भी ज़्यादा सफलता की प्राप्ति आपको हो सकती है, तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी आपको आज नहीं रखनी है। स्वास्थ्य की बात करें अगर तो पुराने रोग खत्म हो सकते हैं। स्वास्थ्य में भी सुधार होगा। दाएं हाथ या शरीर के किसी भी दाएं अंग में आज चोट लग सकती है, तो संभल कर रहे हैं। प्रेम संबंध की बात करें, दाम्पत्य जीवन आपका सुखमय रहेगा। घर में खुशी का माहौल भी बना रहेगा। आज के दिन अगर उड़द की दाल खाते हैं तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग नीला रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर छह रहने वाला है। बात करेंगे सिंह राशि की। सिंह राशि में चंद्रमा आज आठवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपकी सामाजिक महत्व के कार्यों में व्यस्तता बनी रहेगी। आज किसी अनचाहे व्यक्ति से मुलाकात आपकी हो सकती है, जिसके कारण आपका मूड भी खराब रह सकता है। खान पान में आपकी रुचि बढ़ेगी। आपको सलाह दी जाती है कि आज किसी भी मामले को हल्के में ना लें। कार्य क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी और लोग आपसे खुश भी रहेंगे। बात करेंगे व्यापार और धन की। नौकरी और कार्य क्षेत्र में बदलाव हो सकता है। आय के साधनों में बढ़ोतरी आपकी होगी। खर्च भी बढ़ेगा। बिजनेस पार्टनर की मदद से व्यापार में लाभ होगा। मकान या भूमि संबंधित कार्यों में थोड़ी चिंता आपकी आज लेकिन रह सकती है। विद्यार्थी की बात करें अगर तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन मेहनत भरा रह सकता है। ज़्यादा मेहनत का आपको कम फल प्राप्त हो सकता है, फिर भी आपको मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी नहीं रखनी है। स्वास्थ्य की बात करें तो आज के दिन थकान और आलस्य से परेशान रह सकते हैं। अपने आप को कम समय दे पाएंगे। अपने माता के स्वास्थ्य का भी आपको ध्यान रखना चाहिए। आज प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम प्रस्ताव आपके विफल हो सकते हैं। विवाद होने की संभावना बन रही है, तो प्यार के इजहार करने से आज बचें। आज के दिन अगर दही अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सिल्वर कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर तीन रहने वाला है। बात करेंगे कन्या राशि की। कन्या राशि में चंद्रमा आज नौवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपकी योजना सफल हो सकती है। दिन भर आप व्यस्त रहेंगे। आज आप अपना काम पूरी एकाग्रता के साथ भी कर पाएंगे। दोस्तों की तरफ से भी कुछ अच्छी खबर आपको मिल सकती है। संतान से सुख मिलेगा। पारिवारिक मामले में थोड़ी उलझन आपकी बढ़ सकती है। साथ ही साथ धैर्य में भी कमी आएगी। कार्य क्षेत्र में आपकी स्थिति में सुधार होगा। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार और निवेश में धन हानि की संभावना बन रही है, तो सलाह विचार करके ही कुछ कार्य करें। अचानक से धन लाभ की भी संभावना बन रही है। साथ ही आपके खर्च भी आज बढ़ सकते हैं। विद्यार्थी की बात करें तो आज विद्यार्थियों के आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी, जिससे लक्ष्य को प्राप्त करने में आपको आसानी भी होगी। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य आपका ठीक ठाक रहेगा, लेकिन अपने पिता के स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना चाहिए। प्रेम संबंध की बात करें तो अविवाहित लोगों को प्रेम संबंध में आज सचेत रहने की जरूरत है। आपके प्रेम संबंध उजागर हो सकते हैं। साथ ही आपके पार्टनर का मूड भी खराब रह सकता है। जीवन साथी से हल्की नोकझोंक की संभावना भी बन रही है। आज के दिन गेहूं से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग ब्राउन कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर एक रहने वाला है। बात करेंगे तुला राशि की। तुला राशि में चंद्रमा आज दसवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज किसी पर ज्यादा भरोसा करने से आपको बचना चाहिए। कार्य क्षेत्र में आपके अधिकारी आपसे प्रसन्न रहेंगे। आपके आत्मविश्वास में भी बढ़ोतरी होगी। मकान, जमीन, जायदाद से संबंधित मामले आपके हाथ सुलझ सकते हैं। नए लोगों से दोस्ती भी हो सकती है। आज आपकी बोली गई बातों का गलत अर्थ भी निकाला जा सकता है, तो वाणी पर अपने नियंत्रण रखें। जो भी बोलें सोच समझ कर बोलें। कहीं घूमने फिरने के योग भी आपके बन सकते हैं। व्यापार और धन की बात करें तो आज व्यापार में परिवर्तन की संभावना बन सकती है। कहीं निवेश करना चाहते हैं तो लोगों की सलाह निश्चित तौर पर लें। खर्च में आपकी बढ़ोतरी होगी, जिसके कारण आपकी चिंता भी बढ़ सकती है। आज विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों की रुचि आज पढ़ाई में बढ़ेगी, साथ ही इसके परिणाम भी अच्छे होंगे। स्वास्थ्य की बात करें तो सिर और पेट संबंधी कुछ परेशानियां रह सकती है। अपने भोजन का ध्यान रखें, कोई पुरानी बीमारी भी आपको आज परेशान कर सकती है। प्रेम संबंध की बात करें तो आज अपने जीवन साथी के प्रति सकारात्मक विचार रखें, उनकी भावनाओं का सम्मान भी करें। साथ ही आने वाले दिनों की महत्वपूर्ण कामों की योजनाएं उनके साथ शेयर भी जरूर करें, इससे आपके संबंध बेहतर होंगे। आज के दिन का चांदी के बर्तन में खीर खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग फिरोजी रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर सात रहने वाला है। बात करेंगे वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि में चंद्रमा आज ग्यारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप परिवार की कला सुधारने में आज आपको सफलता मिलेगी। पुराने विवाद और परेशानियां खत्म हो सकते हैं। सोचे हुए काम भी आपके पूरे होंगे। किस्मत का साथ भी मिलेगा। कुछ लोग के साथ आपके मनमुटाव हो सकते हैं, जिसके कारण आप चिंतित भी रहेंगे। आज अपने वाहन को सावधानीपूर्वक और नियंत्रण में चलाएं। दुर्घटना के योग बन रहे तो आपको थोड़ा संभल कर रहना होगा। व्यापार और धन की बात करें तो आज व्यापार के मामले में कोई भी फैसला जल्दबाजी में ना लें। आज आपके ज़्यादातर शौक भी पूरे होंगे। खरीदारी के योग आपके लिए बन रहे हैं, जिसके कारण आपका खर्च भी बढ़ेगा। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों की मेहनत सफल रहेगी, तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपके स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव आ सकता है। थकान और आलस भी बना रहेगा। मन में थोड़ी चिड़चिड़ापन भी रह सकती है। प्रेम संबंध की बात करें तो आज जीवन साथी से कोई उपहार आपको मिल सकता है। आपके प्रेम संबंध मजबूत होंगे। पति पत्नी के बीच अच्छी समझ बनी रहेगी। आज के लिए बेसन से बनी हुई चीजें खाते हैं तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग रहने वाला है काला रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर रहने वाला है ग्यारह। बात करेंगे धनु राशि की। धनु राशि में चंद्रमा आज बारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपका मन सामाजिक कार्यों में लगा रहेगा। परिवारजनों का स्नेह भी आप पर बना रहेगा। लंबी यात्रा के योग आपके लिए बन सकते हैं और यात्रा आपकी शुभ रहने वाली है। जहां कहीं भी जाएंगे आपके कार्य बनेंगे। कार्य क्षेत्र में अधिकारी आपसे पसंद रहेंगे। रुके हुए फंसे हुए कार्य आपके पूरे हो सकते हैं। वाणी पर अपने नियंत्रण रखें, ज़्यादा आत्मविश्वास में तो बिल्कुल भी ना पड़े।
इससे आपके काम बिगड़ सकते हैं। आज आपको अपनी बातें किसी से शेयर करने का मन भी करेगा, लेकिन बातें शेयर करने के लिए व्यक्ति का चुनाव बहुत ही सोच समझ कर ही करना चाहिए आपको। पैसे कमाने के नए मौके मिलेंगे, साथ ही खर्च की अधिकता भी रहेगी आपकी। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों को सफलता प्राप्त करने के लिए ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा, लेकिन जो विद्यार्थी मेहनत करेंगे उन्हें सफलता की प्राप्ति भी होगी। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य के मामले में आज सावधानी बरतें। मौसमी बीमारियां आपको परेशान कर सकती है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो आपके जीवन साथी का रवैया आपको परेशान कर सकता है। शादीशुदा लोगों को आज सावधान रहने की जरूरत है। आज के दिन अगर दही अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करते हैं तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग बैंगनी रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर सात रहने वाला है। बात करें मकर राशि की। मकर राशि में चंद्रमा आज प्रथम स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको आपके भाइयों और मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा। काम धंधा बढ़ाने के लिए जो भी मेहनत आपने अपने पिछले दिनों में किया है उसका फल आपको अब मिलेगा। आपके सोचे हुए काम भी पूरे हो सकते हैं। अपने आक्रामक रवैये की वजह से आप परेशान भी थोड़े रह सकते हैं। आज किसी से कर्ज बिल्कुल ना लें। नौकरी करने वाले जातकों के लिए अपने सीनियर अधिकारियों से आज संबंध बिगड़ सकते हैं, तो इसमें सावधानी जरूर बरतें। व्यापार और धन की बात करें तो आपकी आय में बढ़ोतरी होगी। व्यापारियों के लिए आज कहीं अच्छा रहने वाला है। आज कहीं निवेश करना आपके लिए लाभदायक सिद्ध हो सकता है, लेकिन फिर भी आपको निवेश सोच समझ कर ही करना चाहिए। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए सफलता के योग बन रहे हैं। मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखें, मेहनत करेंगे सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको गैस और एसिडिटी का सामना करना पड़ सकता है, तो अपने भोजन पर ध्यान दें और परहेज भी करें। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों में जीवन साथी से आपको सम्मान मिल सकता है। दाम्पत्य जीवन मधुर रहेगा और विवाहित प्रेमियों के लिए भी आज का दिन अच्छा रहने वाला है। आज के दिन अगर अरहर की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग काला रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर तीन रहने वाला है। बात करेंगे kumb राशि की। kumb राशि में चंद्रमा आज दूसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको नज़दीकी दोस्तों और प्रेमीजनों से मदद मिल सकती है। किसी बुजुर्ग की सलाह लेंगे या अनुभवी लोग की सलाह लेंगे तो आपके समस्या का समाधान भी हो सकता है। आज आपको आपकी उत्सुकता कई नई चीज़ें भी सिखा सकती है। आज आपको छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा भी आ सकता है, तो अपने गुस्से पर नियंत्रण रखें। आत्मविश्वास से आज परिपूर्ण रहेंगे, परंतु आय में कमी और खर्चों में अधिकता से चिंतित भी रहेंगे। अपनी काबिलियत पर भरोसा रखें, सब ठीक हो जाएगा। समाज में आपको मान सम्मान की प्राप्ति भी होगी। व्यापार और धन की बात करें तो आज व्यापार करने वाले जातकों के आय में कमी आ सकती है। व्यापारी जन अपने फैसले जल्दबाजी में ना लें, आपकी खर्च भी आज बढ़ेगी। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों का मन आज पढ़ाई में लगेगा और उनको सफलता भी मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो थकान हो सकती है, नींद में कमी आ सकती है, पुराने रोग आपको परेशान कर सकते हैं। प्रेम संबंध की बात करें, दाम्पत्य जीवन आपका आज खुशियों से भरा हुआ रहेगा। प्रेमियों के लिए आज कहीं अच्छा रहने वाला है, अनुकूल नतीजे मिलने के योग भी बन रहे हैं और विवाहित जातकों के लिए आज विवाह के प्रस्ताव भी आ सकते हैं। आज के दिन लोहे के बर्तन में खाना पकाते हैं या खाना खाते हैं तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग भूरा रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर रहने वाला है छः। बात करेंगे मीन राशि की। मीन राशि में चंद्रमा आज तीसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज जीवन का कोई बड़ा फैसला लेने से बचें। अगर जरूरी हो तो कुछ लोगों से सलाह करके ही बड़ा फैसला लें। कामकाज में आपको सफलता मिलेगी। कोई पुराना दोस्त आपको आज मिल सकता है। आपके संतान को कष्ट हो सकता है तो उसका ध्यान रखें। किसी मित्र से आपकी अनबन हो सकती है तो अपनी वाणी पर नियंत्रण भी रखें। परिवार के साथ किसी धार्मिक यात्रा पर जाने के योग बन सकते हैं। भगवान के प्रति आपकी आस्था बढ़ेगी। व्यापार और धन की बात करें तो किसी प्रियजन की मदद से आपके व्यापार में वृद्धि हो सकती है। माता पिता से भी आर्थिक सहयोग आपको मिल सकता है। आज कहीं अगर आप निवेश करेंगे तो फायदे में रहेंगे। व्यापार में नए अनुबंध हो सकते हैं। कुल मिलाकर आपका आर्थिक पक्ष भी बेहतर रहेगा। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थी आज अपने पढ़ाई को लेकर थोड़े चिंतित और निराश रह सकते हैं, लेकिन आपको चिंता और निराशा से निकलकर अपनी पढ़ाई में मेहनत करना होगा, सफलता तभी मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो गले या मुंह से संबंधित कुछ परेशानियां रह सकती है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। जीवन साथी आज आपकी कई तरह की इच्छाओं की पूर्ति करेंगे। वैवाहिक जीवन में समरसता आपकी बनी रहेगी। आज के दिन चने की दाल अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग नीला रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर रहने वाला है आठ। तो मित्रों ये था आज के बारह राशि का राशिफल। अब जान लेते हैं आज का शुभ समय। आज का शुभ समय यानी कि गुलिक काल रहने वाला है सुबह के छह बजकर अड़तालीस मिनट से लेकर आठ बजकर आठ मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आरंभ करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। आज का अशुभ समय यानी कि राहु काल रहने वाला है दिन के नौ बजकर अट्ठाईस मिनट से लेकर दस बजकर सैंतालीस मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य करने से बिल्कुल बचें, असफलता हाथ लग सकती है आपको। दिशाशूल पूर्व दिशा में रहने वाले हैं। पूर्व दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा ना करें। शुभ खाद्य आज का रहने वाला अदरक। अदरक का छोटा टुकड़ा भी खाकर अगर यात्रा आरंभ करेंगे, कोई नया कार्य आरंभ करेंगे तो आपके कार्य वहां पे बनेंगे। तो मित्रों ये था आज का संपूर्ण राशिफल। कल के संपूर्ण राशिफल के लिए जुड़े रहें Dharma Shiksha के साथ और देखते रहें Dharma Shiksha. जय माता दी।